उत्तराखंड के हल्द्वानी में पिछले पंद्रह दिनों से बवाल मचा है। तमाम मीडिया संस्थानों ने यह दिखाया कि बीजेपी सरकार मुस्लिमों पर एक तरफा कार्रवाई कर रही है और गरीब मजलूमों के आशियाने को जमींदोज करने में जुटी हुई है। लेकिन ये सच्चाई कतई नहीं है। जो सच है वो पहले मैं आपको बता चुका हूं और आज एक बार फिर बताऊंगा। वहां के नशेड़ी और जिहादी लोगों की हकीकत जानते हैं आप? नहीं जानते होंगे, क्योंकि किसी ने बताई ही नहीं। इस हल्द्वानी में तमाम चोर, तमाम नशेड़ी, तमाम लव जिहाद के जिहादी रहते हैं। आज आप जानेंगे वहां के हिंदू और मुस्लिम दोनों के हालात क्या हैं। जय श्री राम, मैं हूं आपके साथ अभिषेक पुंडीर और आप देखना शुरू कर चुके हैं कैपिटल टीवी का special show third आई। उत्तराखंड के हल्द्वानी में रेलवे की जमीन पर अवैध कब्जे के मामले में मीडिया के वामपंथी वर्ग ने महज एक ही पक्ष को पीड़ित दिखाकर रिपोर्टिंग की। सुप्रीम कोर्ट में इस मामले की अगली सुनवाई 7 फरवरी 2023 को होनी है, जिससे पहले सोच समझकर यह नैरेटिव गढ़ा गया कि इस मामले में राजनीतिक सोच काम कर रही है, जिसके निशाने पर मुस्लिम समाज के लोग हैं। लेकिन जब vanbhulpura की ग्राउंड रिपोर्ट सामने आती है तो पता चलता है कि वहां के बचे कुचे हिंदू बद से बदतर जीवन जीने को मजबूर हैं। इसी vanbhulpura में एक जगह है इंदिरा नगर बस्ती, जहां आज भी कुछ हिंदू परिवार रहते हैं जो वहां रह नहीं रहे बल्कि गुलाम बनकर रह रहे हैं। सर पर कोई छत नहीं है, इसलिए रहने को मजबूर हैं। तमाम मीडिया का सड़कों पर जमावड़ा रहा जहां मुस्लिम बहुल हैं और बस वही दर्द दिखा और देश को उस दर्द को दिखाकर बरगला दिया गया। लेकिन ये लोग उस बस्ती तक नहीं पहुंच पाए जहां असल में पहुंचना था, जहां से असली हकीकत को बाहर लाकर दिखाना था। इनके अंदर हाईकोर्ट द्वारा अतिक्रमण हटाने के आदेश को लेकर गुस्सा है, लेकिन असलियत कुछ और निकली। वहां के हिंदू अपनी और अपने परिवार की सुरक्षा को लेकर बेहद डरे हुए हैं। वहां के बुजुर्गों, युवा, बच्चों, महिलाओं और पुरुषों की कहानी भयानक है। एक बूढ़ा व्यक्ति बताता है कि उनके लिए ये इलाका मुसीबतों से भरा पड़ा है। उनका कहना था कि उनके घरों पर चरस और शराब के नशे में लात मारी जाती है, जिसका विरोध करने पर एक दूसरे पर आरोप लगाकर मामले को शांत कर दिया जाता है। बूढ़े व्यक्ति के अनुसार 10 साल में vanbhulpura इलाके में हिंदुओं के लिए बद से बदतर हालात हुए, क्योंकि मुस्लिमों की आबादी यहाँ तेजी से बढ़ी। यहाँ के लोगों का कहना है कि ये लोग यहाँ के रहने वाले नहीं हैं, किसी को नहीं पता कि ये लोग कहाँ से आए हैं। इनकी आबादी एक तरफा बस बढ़ती जा रही है। vanbhulpura के एक दिव्यांग हिंदू का कहना था कि वो चाहते हैं कि भारत सरकार उन्हें परिवार सहित यहां से निकाल ले, क्योंकि यहां अब हिंदुओं के रहने लायक हालात नहीं बचे हैं। लोगों का कहना है कि पहले भी vanbhulpura में हिंदू मुस्लिम विवाद हो चुका है और ऐसे मौकों पर विरोध भी होता है, अक्सर भीड़ जमा हो जाती है। हिंदू समाज का कहना है कि अगर उनके पास पैसे या रहने का कोई और ठिकाना होता तो वो इस जगह को छोड़कर कब के चले गए होते। यहाँ रहने वाली एक हिंदू महिला का कहना है कि अगर उनके बेटे द्वारा सोशल मीडिया पर एक पोस्ट कर दिया गया था, जिसके चलते उनके घर को घेर लिया। महिला के मुताबिक अगर पुलिस वक्त पर एक्टिव ना होती तो उनके साथ कोई अनहोनी हो सकती थी, क्योंकि भीड़ थाने तक पहुंच गई थी। vanbhulpura के इंदिरा नगर की बात करते हुए एक और बुजुर्ग का कहना है कि 1960 के दशक में vanbhulpura हिंदू बहुल हुआ करता था। उनके मुताबिक कुछ समय बाद वहां आग लगी थी। मिली जानकारी के मुताबिक धीरे-धीरे हिंदू इंदिरा नगर से कहीं और शिफ्ट होते चले गए और अब पूरा vanbhulpura मुस्लिम बहुल हो चुका है। हिंदुओं का पलायन यहां से लगातार अब भी जारी है। एक और हकीकत सुनिए, इंदिरा नगर के एक युवक का कहना है कि vanbhulpura क्षेत्र में लव जिहाद की घटनाएं अक्सर होती हैं। एक लड़की का उदाहरण दिया गया, बताया गया कि रातों रात उस लड़की को हैदराबाद पहुंचा दिया गया, जहां से बाद में वो प्रेग्नेंट होकर वापस लौटी। लड़की के परिजन भी अपनी बेटी की वापसी की उम्मीदों को खो चुके थे। अब तो वहां के लोग जान की सलामती के लिए इस्लाम को भी कबूलने लगे हैं। इंदिरा नगर के हिंदुओं का कहना है कि पहले की सरकारों में वो होली भी ठीक से नहीं खेल पाते थे। उन्होंने बताया कि होली का दहन से पहले भारी पुलिस फोर्स मौके पर मौजूद रहती थी। हालांकि इलाके में हिंदुओं ने कहा कि भाजपा सरकार में उनकी सुनवाई पुलिस में होने लगी है और किसी घटना पर कार्रवाई भी अब की जाती है। यहाँ के कुछ मंदिरों को तोड़कर मुस्लिमों ने अपने रहने की जगह बना ली, लेकिन इतना सब होने के बावजूद भी इस देश का मुसलमान डरा हुआ है। एक और घटना सुनिए, vanbhulpura के इंदिरा नगर के हिंदुओं का कहना है कि उन्हें भी धरने में शामिल होने के लिए कहा गया था, लेकिन वो नहीं गए। उनका कहना था कि इस बात से मुस्लिम नेता काफी नाराज हुए और उन्हें उल्टा सीधा सुनाया गया, गालियां दी गई, यहां तक कि मारपीट तक पर उतारू हो गए। एक महिला का कहना था कि उन्हें दुआ पढ़ने के लिए बुलाया जाता था, जिस पर उन्होंने बुलाने वालों को भगवान की प्रार्थना करने की बात कही, लेकिन वो लोग नहीं माने और गाली गलौच कर वापस लौटे। vanbhulpura के हिंदू बच्चों का कहना है कि स्कूल में उन्हें उर्दू पढ़ाई जाती थी। इन बच्चों को याद भी इस्लामी प्रार्थना ही है। स्कूल का नाम एसएन पब्लिक स्कूल बताया गया था। बच्चों के अभिभावकों का ये भी कहना है कि जब उन्हें उर्दू के बारे में पता चला तो उन्होंने वहाँ से अपने बच्चों का नाम कटवाकर दूसरे स्कूल में उन्हें भर्ती करवा दिया। vanbhulpura की हिंदू महिलाओं का कहना है कि जब वो कहीं आती जाती हैं तो उन्हें सड़क पर रोका जाता है। उनके मुताबिक हिंदू बहन बेटियों के साथ अभद्रता की जाती है और विरोध पर उनके घरों में मांस तक फेंक दिया जाता है। यहाँ के बजरंग दल का भी यही मानना है कि अब यहाँ बचे कुचे हिंदुओं की बहन बेटियाँ सुरक्षित नहीं हैं। जो हिंदू कभी यहाँ की बहुसंख्यक आबादी हुआ करती थी वो आज अल्पसंख्यक हो चली है। आज वो वहाँ चैन की सांस भी नहीं ले सकते। जिसकी ज़मीन थी वो पलायन कर रहे हैं और जिसने कब्जा किया है उसे इस देश का सुप्रीम कोर्ट संरक्षण दे रहा है। इस वक्त देश में अजीबो गरीब स्थिति पैदा हो गई है। सुप्रीम कोर्ट वक्फ को बुलडोजर चलाने से पहले मना नहीं करता। अगर किसी ने वक्फ की ज़मीन पर कब्जा कर लिया तो वक्फ धड़ल्ले से बुलडोजर चला सकता है, लेकिन सरकार और रेलवे को अपनी ज़मीन से अतिक्रमण को हटाने के लिए इन्हें मकान बनाकर देने होंगे। सुप्रीम कोर्ट को कभी तो इस देश के हिंदू की भी स्थिति का आकलन करना चाहिए, या फिर बस हिंदुओं को छोड़ दिया गया है गला कटवाने के लिए। सुप्रीम कोर्ट जब ऐसे जिहादियों को संरक्षण देता है तब अजीब सी भावनाओं का जन्म होता है। दिल्ली में पिछले 10 सालों से पाकिस्तानी हिंदू पड़े हैं एक खुले मैदान में, वो भी कोर्ट के रास्ते अपने अधिकारों को सुनिश्चित करने की मांग कर रहे हैं, लेकिन नतीजा ये है कि वो 10 साल पहले भी खुले मैदान में पड़े थे और आज भी वो खुले मैदान में ही हैं। 10 साल से वो बिना बिजली के जी रहे थे। दिसंबर 2022 में ही उन्हें बिजली नसीब हो सकी। ऐसी दोहरी मानसिकता का दहन कब होगा इस देश से, ये सोचने वाली बात है इस देश की सरकारों के लिए भी और इस देश की सबसे बड़ी अदालत के लिए भी। अगर ऐसे ही चलता रहा तो वो दिन भी अब दूर नहीं जब सरेआम हिंदुओं की आबरू को नोचा जाएगा। आपके लिए भी ये सोचने का मुद्दा है, क्योंकि इस देश में एक हल्द्वानी नहीं है, सैकड़ों ऐसे इलाके हैं जहां हिंदू बद से बदतर जिंदगी जीने को मजबूर है। थर्ड आई में आज के लिए इतना ही। कल फिर हाजिर होंगे एक नए मुद्दे के साथ। तब तक देखते रहिए कैपिटल टीवी। नमस्कार।